Hello friends, welcome back to Garbh Guru. मैं dr priyanka yadav और आज हम बात करने वाले हैं दूध के बारे में। pregnancy के दौरान कितना दूध लेना चाहिए, कब कब लेना चाहिए, जिससे बच्चे का विकास अच्छे से हो, बच्चे का वजन तेजी से बढ़े, आपके अंदर कैल्शियम की कमी ना हो, जिससे आपको बेकेक ना रहे, आपकी वीकनेस कम हो। तो दूध बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है pregnancy जब आपकी रुकी है तब। तो कितने ग्लास दूध और कब कब पीना चाहिए। बहुत सारे ऐसे भी जिसको दूध बिल्कुल अच्छा नहीं लगता या जिसको दूध बॉडी में सूट ही नहीं करता है, कुछ ना कुछ उसको गैस्ट्रिक इश्यू कर देता है। तो ऐसे में आपको और क्या खाना चाहिए, दूध नहीं पिएंगे तो और कौन-कौन से ऑप्शन है जो यदि आप अपनी रूटीन में ऐड करेंगे तो उतना ही बेनिफिट मिलेगा जिससे दूध से मिलता है, तो वो हम डिस्कस करेंगे। कब कब आपको दूध नहीं पीना चाहिए, कौन-कौन सी ऐसी सिचुएशन है तब आपको दूध नहीं पीना चाहिए pregnancy के दौरान, वो सब बातों का डिस्कशन आज हम करने वाले हैं, तो आखिर तक जुड़े रहिएगा। video अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अभी तक Subscribe नहीं की चैनल को तो कर लीजिए, आपके लिए बहुत ही अच्छे अच्छे pregnancy रिलेटेड video यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं pregnancy के दौरान दूध कब कब और कितना पीना चाहिए। पहले तीन महीने में जब आपको मॉर्निंग सिकनेस ज़्यादा होगी, कभी-कभी स्मेल से ही आपको वहाँ पे दूध अच्छा नहीं लगेगा, तो पहले तीन महीने में कोई भी फूड का यहाँ पर ऐसा नहीं है कि ये खाना ही चाहिए ये नहीं खाना चाहिए। pregnancy के पहले तीन महीने में आपको फ्रीडम रहती है, जो जितना अच्छा लगे वो खाओ, जो फूड आपको ना अच्छा लगे वो बंद कर दो, जितना जो अच्छा लगता है वो ज़्यादा मात्रा में खा सकते हैं। तो पहले तीन महीने का इतना ज़्यादा आपको रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि ये खाओ या बंद ही कर दो। लेकिन यदि आप पहले तीन महीने में दूध से कोई दिक्कत ना हो तो आपकी pregnancy कंसीव होने से लेकर आपको वहाँ पर जो दूध होता है वो दो ग्लास पीना चाहिए। सुबह में एक बार पिए, रात में एक बार पिए। अब ये दोनों बार आपको दूध के अंदर अलग-अलग चीज़ें मिलानी है जिससे आपका वहाँ पर बच्चे का विकास अच्छा हो, आपकी बॉडी की इम्यूनिटी बढ़े और वहाँ पर आपके फायदे ज़्यादा हो। कौन-कौन सी चीज़ कब कब मिलानी मैं आगे आपको बताऊंगी। तो एक दिन में दो बार दूध आपको पीना चाहिए, सुबह में एक बार पीना चाहिए, रात में सोते समय एक बार पीना चाहिए। दूसरा, वहाँ पर आप दूध अच्छा नहीं लगता है तो क्या करिए। बहुत ज़्यादा लोग बोलते हैं कि मुझे दूध अच्छा नहीं लगता है, तो ऐसे में आप उसमें बोर्नवीटा डालने के लिए बहुत ज़्यादा लोग बोलते हैं, तो वो नहीं, आपका अलग-अलग फ्लेवर का प्रोटीन पाउडर मिलता है बाज़ार में, बहुत सारे मात्रा में वहाँ पर वैरायटी आपको मिल जाएगी। तो जो भी फ्लेवर आपको अच्छा लगे वो आप उसमें डाल सकते हैं, या फिर आप दो तीन फ्लेवर एक साथ रखें, सुबह में लीजिए, शाम में लीजिए, इस तरह से। तो आप वहाँ पे प्रोटीन पाउडर डालेंगे तो फ्लेवर भी आ जाएगा, प्रोटीन का बेनिफिट भी बच्चे को मिलेगा, बच्चे का वजन भी तेज़ी से बढ़ेगा और आपका दूध भी अच्छा लगेगा। तो दूध में सुबह का जो दूध होता है उसमें आपको प्रोटीन पाउडर डालना चाहिए। दूसरा, रात का जो दूध रहता है उसके अंदर आप सोते समय जो रात का दूध बनाते हैं उसके अंदर एक पिंच हल्दी डाल दो, उससे आपकी इम्यूनिटी अच्छी रहेगी, बच्चे के अंदर एलर्जी होने की दिक्कत कम होगी। कभी कभी आपकी एलर्जी की टेंडेंसी होती है, बच्चे को भी जाती है। यदि आप पूरी pregnancy के दौरान रात में सोते समय हल्दी वाला दूध पियेंगे तो वहाँ पर आपकी एलर्जी की, क्योंकि सीज़न चेंज होगी तो वहाँ पर आपको भी बार बार सर्दी खांसी हो सकती है। तो यदि आप हल्दी वाला दूध डेली पियेंगे तो दिक्कत नहीं आएगी। तो सुबह में प्रोटीन पाउडर डालो, रात में आप हल्दी वाला दूध पी सकते हैं। यदि दूध अच्छा नहीं लगता है तो आप क्या क्या ले सकते हैं, आप दही ले सकते हैं, एक कटोरी दोपहर में, एक कटोरी रात में। छाछ ले सकते हैं, बटर milk, या फिर आप पनीर ले सकते हैं, टोफू ले सकते हैं, या रागी में भी बहुत अच्छा कैल्शियम होता है, रागी ले सकते हैं। तो इस तरह से आप वहाँ पर दूसरे ऑप्शन भी रहते हैं, वो भी ले सकते हैं, जिससे यदि दूध नहीं पिया जा रहा है तो आप ये लीजिए, इससे फ़ायदा मिलेगा। लेकिन दूध तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, यदि आप पी पाओ तो पूरी pregnancy के दौरान एक से नौ महीने तक आपको डेली दो ग्लास दूध पीना चाहिए। काफ़ी सारे लोग ये बोलते हैं कि लास्ट के टाइम पे, स्पेशली पुरानी आपकी दादी वगैरह हो गया, आपने सुना होगा कि आठवें महीने के बाद आपको कैल्शियम की जो टेबलेट रहती है वो बंद करने के लिए बोलते हैं, दूध बंद करने के लिए बोलते हैं। तो क्या आठवें महीने के बाद दूध बंद कर देना चाहिए? इसका यहाँ पे ये लॉजिक होता है कि लास्ट के टाइम पे यदि आप कैल्शियम लेंगे, कैल्शियम क्या काम करते हैं, बच्चे के बोन को वहाँ पे स्ट्रोंग बनाता है। तो कभी-कभी ऐसा बोलते हैं कि लास्ट के टाइम पे दूध पीने से कैल्शियम ज़्यादा लेने के जो ये सिर के बोन्स होते हैं वो हार्ड हो जाते हैं, स्ट्रोंग हो जाते हैं, तो नॉर्मल डिलीवरी नहीं होगी। घर पे शायद आपको बोला होगा, तो ऐसा नहीं है पूरे के पूरे वहाँ पे बोन, बच्चा हेल्दी आना चाहिए, नॉर्मल सीजर बाकी की बात है। तो लास्ट के टाइम पे यदि आपको कैल्शियम या दूध बंद करने के लिए बोला जाए तो वो नहीं करना है, आपको अच्छे से कैल्शियम पूरे नौ महीने के दौरान लेते रहना है। इसमें से भी कुछ कंफ्यूजन है, आपको कुछ क्वेरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं, या फिर हमें आप Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे क्यू एन ए सेशंस होते रहते हैं। तो चले फ्रेंड, video को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और अभी तक Garbh Guru को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। मिलते हैं नए वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.